वेलकम बैक गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे कि हम अपनी website में scroll to top button कैसे ऐड कर सकते हैं। अब ये scroll to top button करता क्या है, मान लो जैसे आपकी website की लेंथ बहुत लंबी है, यानी अगर मैं इस तरह नीचे जाता हूँ और आपका ये जो इधर जो कंटेंट है वो बहुत ज़्यादा है और आपको बहुत नीचे जाना पड़ता है। अब आप यहाँ से टॉप पे जाना चाहते हैं तो अभी तो आप इस तरह इसको स्क्रॉल करके ऊपर जाएंगे, लेकिन हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर एक बटन ऐड करना चाहते हैं छोटा सा, जिसको हम क्लिक करें तो वो ऑटोमेटिकली इसको टॉप पे ले जाए। अब इस बटन को हम किस तरह ऐड करेंगे, इसके लिए हम एक प्लगइन का यूज़ करेंगे। तो चलो देख लेते हैं। हम अपने डैशबोर्ड में जाते हैं और यहाँ से मैं प्लगइन में जाता हूँ, ऐड न्यू। अब यहाँ पर हम एक प्लगइन का यूज़ करेंगे जिसका नाम है W P front scroll top. मैं सर्च कर लेता हूँ इसको, W P front scroll top, scroll top, enter, और हम वेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर ये देखें W P scroll top by Shyam Mohan, ठीक है। इसको मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ यहाँ से, और इंस्टॉल करने के बाद इसको मैं यहाँ से सिंपल एक्टिवेट कर लूँगा। तो ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ से मैं सिंपल इसको एक्टिवेट कर लेता हूँ और ये हमारा एक्टिवेट हो चुका है। अब हम क्या करते हैं, इसकी थोड़ी सी सेटिंग कर लेते हैं। पहला वो कह रहा है इनेबल्ड, मैं इसको चेक कर देता हूँ। अब ये मेरा इनेबल हो चुका है, ठीक है। फिर जावा स्क्रिप्ट, फिर उसके बाद इस ऑप्शन को भी मैं यहाँ से चेक कर देता हूँ। फिर उसी तरह बॉटम साइज, बॉटम ओपेसिटी, फिर बटन फेड ड्यूरेशन, यानी आप यहाँ से उसकी सेटिंग चेंज कर सकते हैं कि स्क्रॉल ड्यूरेशन कितना होना चाहिए, ऑटो हाइड। अब ऑटो हाइड क्या है, ऑटो हाइड का मतलब है कि जैसे ही मैं उस बटन को क्लिक करूं, जैसे ही वो मेरा टॉप पे चला जाए, यानी अगर मान लो मैं यहाँ पर बटन को क्लिक करता हूँ और मेरा इधर टॉप पे आ जाता है, तो जैसे ही टॉप पे आ जाएगा मेरा वो बटन ऑटोमेटिकली हाइड हो जाएगा। फिर मैं नीचे जाऊंगा, फिर वो बटन मुझे शो होना शुरू हो जाएगा। तो इसको यहाँ से मैं चेक कर देता हूँ। और फिर उसके बाद हाइड ऑन स्मॉल डिवाइसेस, आप यहाँ से इसको हाइड भी कर सकते हैं, मैं नहीं करता। फिर हाइड ऑन डब्ल्यू पी एडमिन, मैं इसको यहाँ से हाइड कर देता हूँ। फिर हाइड ऑन आई फ्रेम्स, ठीक है। फिर अटैच ऑन शट डाउन। अच्छा, अब बटन स्टाइल मैं यहाँ से इसको इमेज कर देता हूँ। फिर button action scroll to top, फिर उसके बाद, अ, लोकेशन इसकी मैं बॉटम राइट रहने देता हूँ। और यहाँ से अगर हम नीचे जाएं, अब यहाँ पर ये इमेज बटन आपसे पूछा कि आप जो आइकन शो कराना चाहते हैं बटन का वो किस टाइप का होना चाहिए, ठीक है। ये आपको कुछ ऑप्शंस दे रहा है या फिर आप अपनी मर्जी का भी इधर से ला सकते हैं। मैं इसी वाले को सिलेक्ट कर लेता हूँ और हम नीचे जाते हैं, यहाँ से जाके हम सेव चेंजेस कर लेते हैं और इसके सेव होने का वेट करते हैं। ये सेव हो चुका। अब हम अपनी website में जाते हैं और इसको रिफ्रेश कर लेते हैं और वेट करते हैं थोड़ा सा।
अब जैसे ही मैंने अपनी website को रिफ्रेश किया, यहाँ पर मुझे शो होना शुरू हो गया। ये देखिए, मैं नीचे जाऊंगा तो मुझे शो होना शुरू हो गया। अब मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ये मुझे टॉप पे ले आया। अब, अब जैसे ये मुझे टॉप पे लेके आया तो मेरा वो वाला बटन हाइड हो गया। फिर मैं नीचे जाऊंगा, फिर मुझे शो होने लग गया। फिर मैं क्लिक करूंगा, फिर ये हाइड हो गया। अगर मैं इसी तरह फिर नीचे लेके जाऊं, फिर ऊपर लेके आऊं, तो ये मुझे हा-, ये ऑटोमेटिकली हाइड हो गया। अगर मैं अपने इस ऑप्शन को चेक नहीं करता ऑटो हाइड को, तो ये हाइड नहीं होगा, ये मुझे शो होता रहेगा। ठीक है, तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने देखा कि हम अपनी WordPress की website में scroll to top button को कैसे ऐड करते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इसकी समझ आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।